Jai Hind दोस्तों, मेरा नाम है निर्भय कौशिक और आपका अपने चैनल जिसका नाम है code Nirbhay, इसमें मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से आप एक ऑब्जेक्ट को एक फंक्शन में यानी कि एक मेथड में पास कर सकते हैं, यानी कि object as a function argument. उसका एक example भी समझा था और उसकी थ्योरी और उसका काम करने का तरीका भी हमने समझा था। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे static data members यानी कि स्टैटिक डाटा वेरिएबल्स आप बोल सकते हैं, या फिर आप उसे स्टैटिक डाटा एट्रीब्यूट भी बोल सकते हैं। यानी क्लास के अंदर आपके जो डिक्लेयर होते हैं एट्रीब्यूट्स या वेरिएबल्स या फिर मेंबर्स, वो आपकी स्टैटिक होते हैं। तो वो क्या होता है वो आप समझते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए या फिर इस वीडियो को पहली बार दिख रहे हैं तो सबसे पहले तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको अगर चाहिए ऐसी ही वीडियोस बार बार लगातार और अलग अलग टॉपिक पर ऐसी ही भाषा में, मतलब हिंदी में, तो आपको प्लीज सबसे पहले ही सब्सक्राइब करना है। तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और चलते हैं हम बिना किसी बर्बादी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए static data members. देखिए स्टैटिक आपका एक कीवर्ड होता है जो कि सारे कैरेक्टर आपके स्मॉल में लिखे आते हैं, यानी कि S T A T I C सारे स्मॉल होते हैं क्योंकि ये कीवर्ड होता है। सो ए डाटा मेंबर्स यानी कि एक attribute, a data member of a class can be qualified as static, यानी कि जो आप एट्रीब्यूट डिक्लेयर करते हैं, जैसे कि इंट ए लिखते हैं, तो उससे पहले आप, अगर आप लिख देंगे स्टैटिक यानी कि स्टैटिक इंट ए, तो वो क्या कहलाएगा आपका static data members. ठीक है, अब उसे काम क्या होता है वो आप समझिए। Static data members are class members, यानी कि static data members जो होते हैं वो आपके क्लास मेंबर्स कहलाते हैं। Data declared using static keyword, जो कि आपके स्टैटिक कीवर्ड से डिक्लेयर होते हैं, उन्हें आप क्लास वेरिएबल्स भी बोलते हैं, याद रखिएगा। उसके बाद आप समझते हैं, धीरे धीरे करके हम समझते हैं हर एक काम को। There is only one copy of static data members in the class, यानी कि आपके जितने भी ऑब्जेक्ट बनते हैं, क्लास के जितने भी इंस्टांस बनते हैं, हर ऑब्जेक्ट के लिए आपके क्लास के जितने भी मेथड या जितने भी एट्रीब्यूट होते हैं उनकी अलग कॉपी बनती है। पर अगर आपका एट्रीब्यूट स्टैटिक है तो उसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉपी बनेगी, जो कि आपके चाहे जितने भी ऑब्जेक्ट हो उनके द्वारा शेयर की जाएगी। यानी कि हर ऑब्जेक्ट के लिए आपका स्टैटिक डाटा मेंबर की कॉपी नहीं होगी, बल्कि स्टैटिक डाटा मेंबर की एक ही कॉपी होगी, और वो जितने भी ऑब्जेक्ट आपके हों, चाहे कितने भी ऑब्जेक्ट हो, उनके द्वारा वो सेम लोकेशन या फिर वो सेम एड्रेस आपका कॉल होता रहेगा या फिर यूज होता रहेगा या फिर एक्सेस होता रहेगा। ठीक है, तो static data members की आपकी सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉपी होती है। The static data member is always initialized to zero when the first class object is created. याद रखिएगा, आप एक क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं, देखिए अगर आपने एक ही ऑब्जेक्ट बनाया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका जो static data members होगा वो बाय डिफॉल्ट क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्ट के बनते ही जीरो से इनिशियलाइज हो जाएगा। पर अगर आपने मल्टीपल ऑब्जेक्ट को भी क्रिएट किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पहला वाला ऑब्जेक्ट जैसे ही बनेगा तभी आपका स्टैटिक डाटा मेंबर जीरो से इनिशियलाइज हो जाएगा, बाकी से उसका कोई लेना देना है नहीं। क्यों? क्योंकि static data members की सिर्फ और सिर्फ एक ही लोकेशन होती है। तो जैसे ही आपका पहला ऑब्जेक्ट बनेगा, स्टैटिक की वैल्यू आपकी, static data members की वैल्यू आपकी जीरो से इनिशियलाइज हो जाएगी। बाकी ऑब्जेक्ट के लिए भी वो डाटा मेंबर्स की वैल्यू जीरो ही होगी, क्योंकि वो सेम लोकेशन को ही पॉइंट करेंगे, यानी कि सेम डाटा मेंबर्स को ही पॉइंट करेंगे। तो लिखने का तरीका आपको पता है, सबसे पहले static keyword, then space data type और उसके बाद डाटा मेंबर्स, यानी कि डाटा मेंबर का नेम या फिर वेरिएबल का नेम। ठीक है, Only one copy of that member is created for the entire class and is shared by all the object of that class no matter how many objects are created. मैंने आपको बता दिया, वही बात है कि एक कॉपी बनेगी, उससे कोई मतलब नहीं कितने ऑब्जेक्ट आपके बने हुए हैं, सारे ऑब्जेक्ट आपके उसी लोकेशन को, उसी कॉपी को काम करेंगे। Note that the type and scope of each static members variable must be defined outside the class definition. यहां पर आपको ध्यान देना ये पड़ेगा, जब भी आप स्टैटिक डाटा मेंबर को क्लास के अंदर अगर आप डिक्लेयर करते हैं तो आपको क्लास के बाहर जो है उसे डिफाइन भी करना पड़ेगा। तो डिफाइन करने का तरीका क्या है वो आप समझने की कोशिश कीजिए। डिफाइन करने का तरीका आपका है, सबसे पहले क्लास के बाहर यानी क्लास की बॉडी के बाहर आपको लिखना पड़ेगा वो डाटा टाइप, यानी कि जिससे आपका स्टैटिक डाटा टाइप है वो डाटा टाइप, देन क्लास का नेम, स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर और स्टैटिक डाटा नेम यानी कि स्टैटिक डाटा मेंबर का जो भी नाम है वो आपको लिखना पड़ेगा। अगर आप, क्योंकि अगर आप इस प्रकार से लिखते हैं तो इसका मतलब ये है कि बाय डिफॉल्ट जो वैल्यू होगी आपके ऑब्जेक्ट बनते हैं वो आपकी जीरो होगी। और अगर आप इस प्रकार से लिखते हैं यानी कि असाइनमेंट ऑपरेटर लगाते थे तो डिफॉल्ट वैल्यू जीरो की जगह आप जो भी यहाँ पर देंगे वो आपकी डिफॉल्ट वैल्यू हो जाएगी। जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा वही आपकी डिफॉल्ट वैल्यू मानी जाएगी। तो एक एग्जांपल से हम इसे और बेटर तरीके से समझ सकते हैं। तो चलते हैं सबसे पहले कहां अपने बीएस कोड एडिटर पे, जहां पर हम इसे और बेटर तरीके से समझ लेंगे। तो आपकी क्लास है जिसका नाम टेस्टिंग है, उसकी बॉडी है, देन आपका मेन फंक्शन है वो आपके खाली है। तो अब आपको करना क्या है, सबसे पहले अगर आपको स्टैटिक डाटा मेंबर बनाना है तो आपको लिखना पड़ेगा स्टैटिक कीवर्ड। तो आप लिख दीजिए स्टैटिक, देन डाटा टाइप का नाम, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं काउंट। ज्यादातर काउंट के लिए यूज होता है या फिर फ्लैग के लिए यूज होता है, क्योंकि इसका जो जितने भी आप ऑब्जेक्ट बना लीजिए सब ऑब्जेक्ट के लिए एक ही वैल्यू रहने वाली है, तो इसलिए काउंट आप इसके लिए यूज कर सकते हैं। तो काउंट प्लस प्लस हम यूज करेंगे हर जगह, तो इसलिए हम लिख देते हैं यहाँ पर काउंट। तो काउंट हमारा एक स्टैटिक डाटा मेंबर होगा, ठीक है। देन हम पब्लिकली इसको यूज करने वाले हैं मेथड के द्वारा। तो हम पब्लिकली एक मेथड बनाते हैं, ठीक है, उसके अंदर हम यूज करेंगे। पर आपको एक बात और याद रखनी पड़ेगी, सबसे पहले आप एक काम और कर लीजिए, जैसे ही आपने स्टैटिक डाटा मेंबर बनाया तो आपको इस क्लास के बाहर जाना और यहाँ पर इसको पहले डिफाइन करना पड़ेगा। डिफाइन करने का तरीका क्या है, आपको सबसे पहले डाटा टाइप का नाम लिखना है, वो आपका इंट है, ठीक है। देन आपको क्या लिखना पड़ेगा, देन आपको क्लास का नाम लिखना पड़ेगा जो कि आपका टेस्टिंग है। देन आपको स्कोप रिसोल्यूशन ऑपरेटर लगाना है, उसके बाद क्या लिखना है, स्टैटिक डाटा मेंबर का नाम यानी कि काउंट आपको लिखना पड़ेगा इस प्रकार से। तो यहाँ पर आप स्टैटिक डाटा मेंबर आपने बना लिया। आप चाहें तो एक नॉर्मल और एट्रीब्यूट बना सकते हैं, इसका नाम रख सकते हैं नम या फिर कुछ भी आप रख सकते हैं। देन आपको क्या करना है, इस नम को इनिशियलाइज करना है और पब्लिकली अगर आपको ये एट्रीब्यूट को यूज करना था डायरेक्टली तो आप नहीं कर सकते क्योंकि बाय डिफॉल्ट वो आपके प्राइवेट है। तो पब्लिकली आपको कुछ मेथड बनाने पड़ेंगे जिनके थ्रू आप इनको इनडायरेक्टली यूज कर पाएंगे। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, आप कोई एक मेथड बना लीजिए, मैं बना लेता हूँ यहाँ पर सेट डाटा। सेट डाटा से क्या करेंगे हम, हम एक आर्ग्यूमेंट रिसीव करेंगे इंटीजर टाइप का, इंट एक्स हम इसको मान लेते हैं, जिसके मदद से हम नम के अंदर उस एक्स को इनिशियलाइज कर देंगे इस प्रकार से।
अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पर हम एक काम और करेंगे, हम काउंट को प्लस प्लस कर देंगे, यानी कि जितनी बार भी आपका सेट डाटा कॉल हो किसी भी ऑब्जेक्ट से हो, उसका कोई लेना देना नहीं है, उतनी बार आपका काउंट जो है वो प्लस प्लस हो जाए। तो जैसे आपका एक ऑब्जेक्ट बनेगा वो आपका जीरो हो जाएगा, जब आपका यहाँ ये कॉल हो जाएगा किसी भी ऑब्जेक्ट से तो ये आपका वन हो जाएगा, फिर आपका ये दोबारा कॉल होगा ये टू हो जाएगा, दोबारा कॉल होगा थ्री हो जाएगा, ऐसे ही काम करने वाला है। एक और आप मेथड बना लीजिए, इसकी मदद से आप क्या करेंगे, गेट और उसका नाम रख सकते हैं आप स्टैटिक वैल्यू, इस प्रकार से आप इसका नाम रख सकते हैं, तो कुछ भी आप नाम रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर रख दिया गेट स्टैटिक वैल्यू, यानी कि जो भी हमारे काउंट की वैल्यू वो हम इसकी मदद से प्रिंट करेंगे। तो हम लिख देते हैं सी आउट और यहाँ पर हम लिख देते हैं काउंट की वैल्यू, यानी कि काउंट is, और यहाँ से हम कर देते हैं काउंट की वैल्यू को प्रिंट इस प्रकार से, और नेक्स्ट लाइन के लिए हम लिख देते हैं एंड एल। ठीक है, जैसे हम गेट स्टैटिक वैल्यू को कॉल करेंगे तो हमारी काउंट जितना भी होगा फाइनली वो आपका कॉल हो जाएगा। तो ये चीज हमने क्या है, एक, एक आपका सेट डाटा यानी कि सेटर बनाया जिसकी मदद से हम इस नम को इनिशियलाइज करेंगे, पर साथ में हम काउंट को भी प्लस करेंगे, यानी जितनी बार आपका ये कॉल होगा उतनी बार आपका काउंट प्लस प्लस हो जाएगा। और फाइनली जब भी हम गेट स्टैटिक वैल्यू को कॉल करना चाहेंगे तो वो आपकी काउंट की वैल्यू को प्रिंट कर देगा। चलते हैं कहाँ, अपने मेन फंक्शन के अंदर। यहाँ पर हम बनाते हैं ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट बनाने के लिए लिखना पड़ेगा आपको क्लास का नाम, ऑब्जेक्ट वन, जितने भी आप ऑब्जेक्ट चाहते हैं, ऑब्जेक्ट नंबर टू और ऑब्जेक्ट नंबर थ्री, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। देन आप ऑब्जेक्ट नंबर वन से क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं किसको, आप कॉल कर लीजिए सबसे पहले स्टैटिक वाले को, यानी कि गेट स्टैटिक वैल्यू को। ठीक है, एक बार आपने कॉल कर लिया, वो आपका क्या रहने वाला है, जीरो ही रहेगा, क्योंकि जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट नंबर वन बना, जैसे ही आपका ऑब्जेक्ट नंबर बना यहाँ पर, तो ये काउंट जो है वो आपका जीरो से इनिशियलाइज हो चुका है। तो सबसे पहले अगर आप इसको कॉल करेंगे तो ये आपके जीरो की वैल्यू को प्रिंट करेगा। इसी प्रकार से आप अगर ऑब्जेक्ट नंबर टू से object number two get static value को अगर कॉल करेंगे तो भी ये, क्योंकि हर ऑब्जेक्ट के लिए आपका जो स्टैटिक डाटा मेंबर है उसका स्पेस एक ही है, तो वहां भी उसके लिए जीरो ही दिखाएगा। तो OBJ3 से भी अगर आप इसे कॉल करेंगे तो भी ये जीरो ही दिखाने वाला है। ठीक है, ये चीज आपको क्लियर होगी। अब अगर आप एक वैल्यू को इनिशियलाइज करना चाहते हैं, यानी कि अगर आप इस सेट डाटा को कॉल करते हैं तो काउंट आपका प्लस प्लस हो जाना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, एक बार एक सेकंड, तो OBJ1 से हम सेट डाटा को कॉल करते हैं, इसके अंदर कोई भी वैल्यू को हम पास कर देते हैं। देन हम क्या करते हैं, OBJ2 से हम सेट डाटा को कॉल करते हैं, इसके अंदर हम कोई भी वैल्यू को पास कर देते हैं। एक सेकंड, 58 को कर देते हैं। ठीक है, और हम OBJ3 से भी सेट डाटा को कॉल कर सकते हैं और इसके अंदर भी हम कोई भी वैल्यू को पास कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए क्या हुआ, यहाँ पर क्योंकि अभी गेट स्टैटिक वैल्यू की काउंट की वैल्यू क्या थी आपकी जीरो थी, तो तीनों बार आपका जीरो ही प्रिंट होना चाहिए। देन जैसे ही आपने ऑब्जेक्ट नंबर वन से सेट डाटा को कॉल किया तो आपने यहाँ पर 50 पास किया, तो ऑब्जेक्ट नंबर वन के लिए नम जो है वो आपका 50 हो गया, पर जो काउंट है वो आपका प्लस प्लस होके वन हो जाएगा।
इसी प्रकार से ऑब्जेक्ट नंबर टू से आपने सेट डाटा को कॉल किया और उसमें 58 को पास किया तो नम जो है वो आपका ऑब्जेक्ट नंबर टू के लिए 58 हो जाएगा, पर काउंट जो है वो आपका वन से टू हो जाएगा। अब वन से टू क्यों होगा, काउंट आपका जीरो से क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि ऑब्जेक्ट चाहे कितनी भी हो इसका स्पेस एक ही है, तो उसी पर काम हो रहा है, सबको ये शेयर कर रहा है। जब आप ऑब्जेक्ट नंबर थ्री से सेट डाटा को कॉल करेंगे तो आपने यहाँ पर 80 पास किया, तो ऑब्जेक्ट नंबर थ्री के लिए नम की जो वैल्यू है वो आपकी 80 होगी, पर यहाँ पर काउंट प्लस प्लस होगा यानी कि वो थ्री हो जाएगा। तो अगर आप इस गेट स्टैटिक वैल्यू को आप दोबारा से कॉल करेंगे तो इस बार जीरो जीरो की नहीं बल्कि तीनों ऑब्जेक्ट के लिए सेम ही वैल्यू आएगी, क्योंकि सबके लिए वो सेम ही काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप इस प्रकार से कर सकते हैं, गेट स्टैटिक वैल्यू यहाँ पर आप थ्री थ्री आएगी। तो कंट्रोल एस से करते हैं हम सेव, तो कंट्रोल से करते हैं हम सेव, चलते हैं कंपाइलर पे। आप कंपाइल कर सकते हैं इस प्रकार से, और कोई एरर होगा तो ये डिस्प्ले करेगा। कोई भी कंपाइलर आप यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जी प्लस प्लस या फिर जी एन यू कंपाइलर को यूज कर रहा हूँ। तो एंटर करते हैं, यहाँ पर देखिए आपके तीनों ऑब्जेक्ट के लिए जो स्टैटिक डाटा मेंबर की वैल्यू थी वो आपकी जीरो है। जब आपने तीन बार उसे कॉल कर लिया, चाहे कितने भी ऑब्जेक्ट से आप कॉल कीजिए, वो आपका यहाँ पर किससे इनिशियलाइज हो गया, थ्री से इनिशियलाइज हो गया। आप यहाँ पर एक बात और देखिए, अगर आप सेट डाटा की मदद से आपने जो भी वैल्यू दी थी यानी कि नम की जितनी वैल्यू दी थी, अगर आप उसे प्रिंट कराएंगे तो तीनों ऑब्जेक्ट के लिए वो अलग अलग होने वाली है, पर काउंट की जो वैल्यू होगी वो सभी के लिए एक ही रहने वाली है। ये चीज आपको याद रखना है। तो ये होता है आपका क्या, static data members. तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो में कहीं भी कोई प्रॉब्लम है या कुछ चीज है, कुछ डाउट है, कमेंट कर दीजिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए यार। अगर ज्यादा पसंद आई है, मतलब थोड़ी सी भी ज़्यादा पसंद आई है, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, उनको बोलिए इस चैनल पर आने के लिए, क्योंकि मुझे आपकी सपोर्ट की जरूरत है। हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, सारे कोर्स आपको फ्री में मिलेंगे, चाहे वो C++ का हो, सी का हो, जावा का हो, पाइथन का हो। हम आपको हिंदी में समझाएंगे, ईजी से ईजी लैंग्वेज में। बस आपको करना क्या है, लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया और आपका धन्यवाद।